नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SocialKnowledgeHindi में। तो दोस्तों, DRDO भारत के डिफेंस सेक्टर को मजबूत करने के लिए लगातार नई नई टेक्नोलॉजी को डेवलप कर रहा है और भारत के डिफेंस को मजबूत करने में अगर सबसे बड़ा योगदान किसी का है तो वो है DRDO. चाहे हम बात करें भारत की मिसाइल टेक्नोलॉजी की, जिसमें अग्नि और पृथ्वी सीरीज की मिसाइलें आती हैं, इन मिसाइल टेक्नोलॉजी को DRDO ने अपने दम पर सफलतापूर्वक विकसित किया है और इसी वजह से भारत की मिसाइल टेक्नोलॉजी को पूरी दुनिया में सबसे बेहतर माना जाता है। अगर हम बात करें DRDO यानी defence research and development organisation के दूसरे रक्षा हथियारों की, जिसमें हल्के लड़ाकू विमान जैसे Tejas, Tejas mark one A, multi barrel rocket launcher Pinaka, Akash air defence system, radar और दूसरी तकनीक शामिल है। इन सभी को DRDO ने स्वदेशी रूप से विकसित किया है। लेकिन इस बार DRDO ने एक ऐसी टेक्नोलॉजी विकसित की है जिससे दुश्मन के रडार गाइडेड मिसाइलें पूरी तरह बैठे बिठाए बेकार हो गई है। तो चलिए मैं आपको सारी जानकारी डिटेल से बता देता हूँ। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको defence, foreign policy, forex reserve, business, politics आदि से संबंधित खबरें मिलती रहती है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। Defence research and development organisation यानी DRDO ने एक ऐसी एडवांस चाफ टेक्नोलॉजी विकसित की है जिससे हमारे लड़ाकू विमान दुश्मन की रडार की पकड़ में नहीं आएंगे। और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इसे Atmanirbhar Bharat की दिशा में DRDO का एक और बड़ा कदम बताया है। इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल दुश्मन के रडार गाइडेड मिसाइलों का ध्यान भटकाने में होता है, ताकि भारतीय वायुसेना के लड़ाकू विमानों को दुश्मन की मिसाइलों से बचाया जा सके। और इस तकनीक के विकसित होने के बाद इसे वायुसेना में शामिल करने का काम भी शुरू कर दिया गया है। इस चाफ में एल्यूमिनियम या जिंक की छोटी स्ट्रिप्स का इस्तेमाल किया जाता है और ये मेटल क्लाउड मिसाइल के रडार के लिए अलग टारगेट के रूप में दिखाई देते हैं और रडार गाइडेड मिसाइलों को आसानी से उसके टारगेट से भटका देते हैं। हालांकि दोस्तों, इस पूरी खबर पर आपका क्या मानना है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you very much for watching video.